आप देख रहे हैं ब्रेकिंग न्यूज चक्रधरपुर ग्रामीण विकास विशेष प्रमंडल की ओर से सदर प्रखंड अंतर्गत टोंटो पंचायत के सुफलसाई से पूर्णिया जाने वाली सड़क पर मछुआ बस्ती में पुलिया का निर्माण होगा। यह पुलिया लगभग एक करोड़ बहत्तर लाख की लागत से बनेगी। इसका शिलान्यास शनिवार को माननीय मंत्री श्री दीपक बिरुवा जी ने विधिवत पूजा अर्चना के बाद नारियल फोड़ कर किया। पुलिया बनने की खबर पाकर ग्रामीणों में खुशी देखी गई। ग्रामीणों ने मंत्री जी के प्रति आभार प्रकट किया। दर्जनों गांवों को जोड़ने वाली वर्षों पुरानी ये पुलिया काफी जर्जर हालत में थी। ये पुल बनने के बाद लगभग एक दर्जन गांवों के निवासियों के लिए सुगम यात्रा की सुविधा होगी। मौजूदा पुलिया यात्रियों के लिए परेशानी का सबब रही है, खासकर बरसात के मौसम में और अक्सर दुर्घटनाएं होती रहती हैं। नए पुलिया से क्षेत्र में सुरक्षा और संपर्क में सुधार होने की उम्मीद है। इस दौरान मंत्री जी ने कहा कि जनता का सहयोग मिला और वे क्षेत्र में विकास को गति दी। उन्होंने ये भी कहा कि आने वाले समय में भी इस विधानसभा क्षेत्र का समुचित विकास होगा। इस मौके पर सतीश बानरा, राजू सुंडी, सुमी पूर्ति, दिनेश पूर्ति समेत अन्य लोग उपस्थित थे। वज्रपात से दो फुटबॉल खिलाड़ियों की मृत्यु के बाद मृतकों के परिजनों से मिले मंत्री दीपक बिरुवा, बंधाया ढांढस। आर्थिक सहयोग राशि प्रदान करते हुए विभाग से मिलने वाली आर्थिक मदद दिलवाने का दिलाया भरोसा। वज्रपात की चपेट में दो फुटबॉल खिलाड़ियों की मृत्यु के बाद माननीय मंत्री श्री दीपक बिरुवा ने शनिवार को घर पहुंचकर स्वजन को सांत्वना दी और विभाग से मिलने वाली आर्थिक मदद दिलवाने का भरोसा दिलाया। सदर प्रखंड के कुंदूबेड़ा गांव निवासी रामाय पूर्ति और घनश्याम पूर्ति की गुरुवार शाम गांव में ही मैदान पर फुटबॉल खेलने के दौरान वज्रपात की चपेट में आकर मृत्यु हो गई थी, जबकि रावकन पूर्ति झुलस कर घायल हो गया था। मंत्री जी ने शनिवार मृतकों व घायलों के घर जाकर स्वजन को ढांढस बंधाया और घटना पर गहरा दुख व्यक्त किया। उन्होंने विभाग से मिलने वाली आर्थिक मदद दिलाने का भी भरोसा दिलाया है। साथ ही क्रियाक्रम एवं घायलों का इलाज हेतु अपनी ओर से आर्थिक सहयोग राशि प्रदान की। इस मौके पर मृतकों के परिजनों समेत काफी संख्या में ग्रामीण मौजूद थे।